Case West syndrome and Down syndrome part six. अगर आपने इस केस के पिछले पांच पार्ट्स मिस कर दिए हैं तो उनकी लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। आप पिछले पांच पार्ट्स भी जरूर देखें ताकि आपको इस केस की पूरी डिटेल्स पता चल जाए और साथ ही ये भी कि कैसे डॉक्टर निशी के सिर्फ two sets of brain programming session के बाद ही इस बच्चे के फिट्स, स्वेलिंग, स्क्विंट, कॉन्स्टिपेशन और neck holding की समस्या पूरी तरह खत्म हो गई।
और नेक्स्ट डे से ही इसके फिट्स बिल्कुल, मतलब हमें एक उसके बाद से हमें एक भी फिट्स नहीं दिखे हैं इसके। एक तो इसकी स्वेलिंग, बॉडी जो इसकी पूरी स्वेल थी तो
हम्म।
हाँ।
स्वेलिंग पूरी हट गई थी।
हाँ।
नेक्स्ट डे काफी पतला, हाँ पतला दिख रहा था।
पतला दिख रहा था within the first treatment itself.
हाँ हाँ हाँ, आज ट्रीटमेंट हुआ नेक्स्ट डे।
Okay. हाँ। हाँ।
आंखों में भेंगापन आ गया था उसके लेफ्ट वाली आई में, तो वो अक्सर भेंगा देखने लग गया था।
हम्म। हम्म। हम्म।
बट जब उस दिन आपने वो आंख वाला ट्रीटमेंट किया वो तो फिर गायब ही हो गया। हाँ।
गायब ही हो गया। जैसे आपने बोला कि इस तरीके से जिनका बच्चे का भेंगापन होता है, जहाँ पे वो एकदम सेंटर में ले आते
हम्म।
हम्म हम्म हम्म।
हैं, तो उसके लिए आपने बोला कि लोग सर्जरी करवाते हैं।
हम्म। हम्म।
सुना है मैंने कि ऑपरेशन करवाते हैं।
हाँ। हाँ, और ये हमारे ट्रीटमेंट के अंदर जो यहाँ पे किया था
हाँ।
हम्म।
उसी में उसका भेंगापन चला गया।
हाँ।
हम्म।
कॉन्स्टिपेशन उसका दूर हो गया क्योंकि बहुत ज़्यादा कॉन्स्टिपेशन था, वो भी उसका सही हो गया।
हम्म।
थेरेपी वाले थे ना, तो मैंने उनसे उस टाइम पे मुझे Naadiyoga का नहीं मालूम था, तो मैंने फिजियोथेरेपी के लिए उनको पूछा था।
हाँ।
तो उन्होंने मुझे कहा कि देखो बच्चा नेक होल्ड तो नहीं कर पाएगा, तो आप इसके उसके लिए कॉलर मंगवा लो, कॉलर।
हाँ। हम्म। हम्म।
मैंने कहा इतने छोटे बच्चे के मैं कॉलर कैसे लगाऊंगी अभी। मैंने कहा ये वन, उस टाइम नाइन मंथ का था, मैंने कहा नाइन मंथ का बच्चा है, कॉलर कैसे नाइन टेन मंथ के बच्चे को।
हम्म। हम्म। हम्म।
उन्होंने कहा नहीं वो तो अब आपको इसका कॉलर आप ऑर्डर साइज वाइज से वो कॉलर हो। तो मुझे उस टाइम पे नहीं अच्छा लगा सीरियसली बताओ, इतना छोटा बच्चा कॉलर।
हाँ, हाँ।
बट आपके एक ट्रीटमेंट के बाद उसने नेक होल्ड किया।
West syndrome also affects the cerebellum. This is the back of the brain. It coordinates voluntary muscle movements and helps to maintain posture, balance, and equilibrium. जैसा कि इस बच्चे को Down Syndrome भी है, तो Down Syndrome के जो साइड इफेक्ट्स हैं और West Syndrome दोनों का अफेक्ट सेरेब्रल एरिया के अंदर होता है। लेकिन डॉक्टर निशी के सिर्फ एक ही सेशन से सेरेबेलम एरिया से जुड़ी हुई एक्टिविटीज में चेंज आ गया, जैसे पैरों का बैलेंस आना, बैठने पर बैलेंस आना, खुद गर्दन संभालने लगना, वॉकिंग, पोस्चर, कोऑर्डिनेशन और आई मूवमेंट्स में सुधार।
आइए अब देखते हैं डॉक्टर निशी के second set of mind programming session के बाद ही फिट्स, स्वेलिंग, स्क्विंट, कॉन्स्टिपेशन और neck holding के ठीक हो जाने के बाद इस बच्चे में और कौन से अंतर आए।
अगले अंतर आए SITTING और STANDING में। ये थी इस बच्चे की पहले की स्थिति, जब ये बच्चा ना अच्छी तरह बैठ पाता था और ना खड़े होने पर जमीन पर अपने पैर जमा पाता था। डॉक्टर निशी के माइंड प्रोग्रामिंग सेशन के बाद ये बच्चा खुद बिना किसी सहारे के अच्छी तरह बैठने लगा और जमीन पर अपने पैर भी जमाने लगा। इस बच्चे को न्यूरो डॉक्टर द्वारा जो मेडिसिन दी गई उनमें से ओमनाकॉर्टिल फोर्टे सिरप स्टेरॉयड की श्रेणी में आती है और इस मेडिसिन को जॉइंट्स, बोन्स और मसल से संबंधित डिसऑर्डर्स के ट्रीटमेंट के लिए भी उपयोग किया जाता है। आइए देखते हैं इस दवा के क्या साइड इफेक्ट्स होते हैं। Irritation, bruise, growth retardation, upper respiratory tract infection, cough, frequent urge to urinate, abnormal hair growth, obesity, reduction in bone density, upset stomach, behavioural changes, mood changes, weight gain. अब आप ही सोचिए, इतने साइड इफेक्ट्स वाली मेडिसिन लंबे समय तक देना क्या आपके बच्चे के लिए बेहतर है? अगर डॉक्टर निशी के माइंड प्रोग्रामिंग सेशन से SITTING और STANDING जैसी समस्याओं में इतनी कम समय में ऐसा सुधार आ सकता है तो ऐसी मेडिसिन से होने वाले साइड इफेक्ट से भी बच्चे को बचाया जा सकता है। आप इस बारे में सोचिए और कमेंट करके हमें जरूर बताएं। अगर आपके बच्चे को ऐसा कोई इश्यू होता तो आप क्या प्रेफर करते, इतने साइड इफेक्ट्स का रिस्क या रिस्क फ्री नेचुरल तरीका, जिसका रिजल्ट इस बच्चे की डॉक्टर निशी का माइंड प्रोग्रामिंग सेशन शुरू करने से पहले की हालत और माइंड प्रोग्रामिंग सेशन के बाद आए अंतर में साफ नजर आ रहा है। इस केस के सातवें पार्ट में हम बताएंगे डॉक्टर निशी के second set of mind programming session के बाद ही कैसे ये बच्चा अब आई कांटेक्ट भी करने लगा है। अधिक जानकारी के लिए या डॉक्टर निशी का अपॉइंटमेंट बुक करने के लिए कॉल करें seven two five two zero five two triple nine पर।
Naadiyoga, an alternative healing center, 66, Rajpur Road, Kandholi, Chironwali, Dehradun, Uttarakhand. Visit करें हमारी वेबसाइट www.naadiyoga.com और मेल करें अपनी क्वेरीज naadiyoga@gmail.com पर या कॉल करें 72520 52999।